So hello friend, this is Priyanshu. मैं सभी का स्वागत करता हूँ एक बार फिर हमारे YouTube channel BookYourSeatNow पे। तो आज ये वीडियो मैं लेके आया हूँ आपके उन स्टेट्स के बारे में हम जानेंगे, सारे स्टेट्स के बारे में जानेंगे कि क्या उनका बॉन्ड है, क्या स्टिपेंड वो प्रोवाइड कर रहे हैं, और साथ ही साथ जानेंगे कि क्या पेनल्टी, अगर आप जो पर्टिकुलर बॉन्ड है, रूरल बॉन्ड है, अगर आप उसको ब्रेक करते हैं तो क्या पेनल्टी आपको पे करनी पड़ेगी। ये जो वीडियो लाया हूँ ये प्रॉपर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के ऊपर है। डिटेल में हमने सारी चीज़ें बता रखी हैं कि किस पर्टिकुलर स्टेट में क्या बॉन्ड जाएगा, स्टिपेंड क्या मिलता है आपको, ऑन एन एवरेज हमने बता के रखा है। और साथ ही साथ हम पेनल्टी के बारे में जानेंगे, पेनल्टी कैसे आपको पे करनी है, कैसे क्या करनी होती है, वो भी हम आगे आपको डिटेल में बताने वाले हैं कि पेनल्टी कब लगती है आपको और कब नहीं लगती है। साथ ही साथ और इसके अलावा मैं बताना चाहूँगा कि अगर आपने हमारी वीडियोस नहीं देखी है जिस पे हमने डिटेल में एनालिसिस करके आपको बताया कि अगर आप कोई भी पर्टिकुलर ब्रांच देख रहे हैं like radio, derma, medicine, orthopaedia, इनके ऊपर हमने डिटेल में वीडियो बना के रखी है कि अगर आपकी rank particularly zero to one lakh twenty thousand तक भी अगर आपकी रैंक आ रही है तो आपको कहाँ पर फोकस करना चाहिए, कौन सा स्टेट आपको देखना चाहिए और क्या बजट आपका जाने वाला है उस पर्टिकुलर स्टेट में। तो ऐसी अगर वीडियो आपको देखनी है, ब्रांच वाइज देखनी है, मैंने आपको पांच ब्रांचेस बता दी हैं, रेडियो, डर्मा, मेडिसिन, ऑर्थो और साथ ही साथ अगर मैं बात करता हूँ पीडिया, पांच ब्रांचेस के मैंने ऊपर अभी वीडियो बना के रखी है। साथ ही साथ अभी और भी फर्दर वीडियोस में आपको मिल जाएगा कि मैं चार से पांच ब्रांचेस के और रिव्यू करने वाला हूं, जिसमें आपको स्टेट बताऊंगा कौन से पर्टिकुलर स्टेट में आपको फोकस करना चाहिए और क्या बजट रहना चाहिए। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूं, उसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दी, वहां से जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूं, जो कोई भी हमारे चैनल पर नया है प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी informative videos updates regarding NEET PG 2023 आपको हमारे चैनल पर मिलेगी। साथ ही साथ अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, वहाँ पर जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। वो वो भी बेनिफिशियल होने वाला है कि अगर कोई अपडेट आपके पास आता है और मैं उस पर वीडियो नहीं ला पाता हूँ, अगर मैं कहीं बाहर होता हूँ तो वहाँ पर मैं अपडेट पोस्ट कर देता हूँ, तो वो कहीं ना कहीं आपको बेनिफिशियल होते हुए दिखाई देगा। साथ ही साथ अगर आप अपनी काउंसलिंग हमारे थ्रू कराना चाहते हैं, हमारे एक्सपर्ट्स के द्वारा करवाना चाहते हैं, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है गूगल फॉर्म का, वहाँ से जाके आप Google form fill up fill out कर सकते हैं। हमारी टीम आपसे कॉन्टैक्ट करेगी और पूरी सहायता करेगी आपको पर्टिकुलर ब्रांच दिलाने में, जो भी आपकी डिजायर्ड ब्रांच होगी, जो भी आपके बजट होगा और जो भी आपकी रैंक होगी, उसमें बेस्ट टू बेस्ट ब्रांच जो भी आपको प्रोवाइड होगी वो प्रोवाइड कराने में पूरी सहायता करेगी हमारी टीम। तो चलिए हमारा जो मेन टॉपिक है उस पर हम आगे फॉरवर्ड करते हैं। सबसे पहले हम स्टेट आपको बताएंगे, उसके बाद बॉन्ड बताएंगे, स्टिपेंड बताएंगे और साथ ही साथ उसकी पेनल्टी बताएंगे। तो सबसे पहले जो स्टेट आता है हमारा वेस्ट बंगाल आता है। अगर हम वेस्ट बंगाल में देखते हैं तो थ्री इयर्स का आपको बॉन्ड देखने को मिल जाता है। स्टिपेंड की बात करते हैं तो फोर्टी फोर्टी फाइव थाउजेंड के अराउंड आपका स्टिपेंड मिलता है on an average government medical college में। और अगर पेनल्टी की बात करते हैं, अगर आप जो बॉन्ड है, अगर बॉन्ड को तोड़ते हैं थ्री इयर्स का, तो आपको थर्टी लैक्स की पेनल्टी आपको पे करनी पड़ती है। उत्तराखंड की बात करते हैं, नेक्स्ट स्टेट है, टू इयर्स का आपको बॉन्ड देखने को मिल जाता है। सेवेंटी सिक्स थाउजेंड आपकी स्टिफेंड रहती है इसमें। और अगर हम पेनल्टी की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट पेनल्टी आपको यहाँ पर पे करनी पड़ती है, जो कि है आपकी टू टू करोड़ फिफ्टी लैक्स की आपको पेनल्टी यहाँ पर पे करनी पड़ती है। देन हमारा नेक्स्ट स्टेट आता है उत्तर प्रदेश। टू इयर्स की आपको बॉन्ड मिल जाता है। Eighty one thousand to one lakh के अराउंड आपका स्टिफेंड वेरी करता है कॉलेज टू कॉलेज। फोर्टी लाख की पेनल्टी आपको देखने को मिल जाती है अगर आप टू इयर्स का बॉन्ड फॉलो नहीं करते हैं। यहाँ पर एक आपकी सेंट्रल यूनिवर्सिटी भी भी है जो जो कि आपकी बी एच यू है। अगर बी एच यू की बात करते हैं तो यहाँ पर कोई बॉन्ड और कोई पेनल्टी नहीं देखने को मिलती। स्टेफन की बात करते हैं तो नाइन्टी थाउजेंड के अराउंड आपका स्टेफन आपको यहाँ पर मिलता है बी एच यू में। देन हमारा नेक्स्ट स्टेट आता है त्रिपुरा। त्रिपुरा की अगर हम बात करते हैं तो टू ईयर्स की आपको पेनल्टी देखने को मिल जाती है, जिसमें forty eight thousand per year per month का आपको स्टेफन मिलता है और फिफ्टी लाख की आपकी पेनल्टी पे करनी पड़ती है। तेलंगाना स्टेट की बात करते हैं तो थ्री इयर्स का आपको बॉन्ड मिल जाता है, फिफ्टी थाउजेंड आपकी पर ईयर स्टेफन मिलता है पर मंथ, ट्वेंटी लैक्स की आपको पेनल्टी पे करनी पड़ती है। देन हमारा नेक्स्ट स्टेट तमिलनाडु आता है, वन ईयर की आपको बॉन्ड आपको देखने को मिल जाती है, फोर्टी नाइन थाउजेंड आपकी स्टिफेंड है, फोर्टी लैक्स अगर पेनल्टी आप क्रॉस करते हैं तो आपको फोर्टी लैक्स की पेनल्टी आपको पे करनी पड़ती है। देन राजस्थान आता है। राजस्थान में अगर हम क्लिनिकल ब्रांच की बात करते हैं तो टू इयर्स की आपको बॉन्ड देखने को मिल जाता है, सेवेंटी फोर थाउजेंड पर पर मंथ आपको स्टिफेंड यहाँ पर मिलता है और ट्वेंटी फाइव लाख की आपको पेनल्टी पे करनी पड़ती है। नॉन क्लिनिकल ब्रांच में कोई बॉन्ड और कोई फर्दर चीज़ें नहीं होती है आपकी राजस्थान में। देन नेक्स्ट स्टेट आता है हमारा पंजाब। पंजाब में वन ईयर की आपको पेनल्टी सॉरी बॉन्ड मिल जाता है, सिक्सटी एट थाउजेंड की आपकी स्टिफेंड होता है, टेन लैक्स की आपको पेनल्टी पे करनी पड़ती है अगर आप बॉन्ड तोड़ते हैं। पौंडीचेरी की बात करते हैं तो वन ईयर का आपको बॉन्ड मिल जाता है, फोर्टी थ्री थाउजेंड आपको पर मंथ आपको स्टिफेंड मिलता है, टेन लैक्स की पेनल्टी यहाँ पर भी आपको देखने को मिलती है। उड़ीसा की बात करते हैं तो टू इयर्स का बॉन्ड सिक्सटी थ्री थाउजेंड आपको स्टिफेंड मिलता है, टेन लैक्स की पेनल्टी आपको यहाँ पर मिलती है अगर आप बॉन्ड तोड़ते हैं। मेघालय की बात करते हैं तो यहाँ पर कोई बॉन्ड कोई पेनल्टी नहीं है। अगर स्टिफेंड की बात करते हैं तो नाइन्टी सिक्स थाउजेंड का आपको स्टिफेंड देखने को मिल जाता है। देन हमारा नेक्स्ट स्टेट आता है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की बात करते हैं तो वन ईयर का आपको बॉन्ड देखने को मिल जाता है, जिसमें आपको सिक्सटी फाइव थाउजेंड आपको स्टिफेंड मिलता है और थर्टी फिफ्टी लाख आपको पेनल्टी पे करने के पे कर, करना पड़ता है आपको। मणिपुर की बात करते हैं तो वहाँ पर एक भी बॉन्ड और पेनल्टी नहीं है। अगर स्टेफन की बात करते हैं तो फिफ्टी थाउजेंड आपको स्टेफन यहाँ पर मिलता है। जो हमारा नेक्स्ट स्टेट आता है वो हमारा आता है मध्य प्रदेश। एम पी की बात करते हैं तो वन ईयर का आपको बॉन्ड देखने को मिल जाता है, जिसमें सिक्सटी फाइव थाउजेंड आपको स्टेफन मिलता है और टेन लैक्स की आपको पेनल्टी पे करनी पड़ती है अगर वन ईयर का बॉन्ड आप तोड़ते हैं तो। केरला की बात करते हैं तो वन लाख की वन ईयर की आपको बॉन्ड देखने को मिल जाता है, फिफ्टी फाइव थाउजेंड स्टेफन है इसका, फिफ्टी लाख की पेनल्टी आपको पे करनी पड़ती है। कर्नाटका की बात करते हैं तो थ्री इयर्स का बॉन्ड आपको देखने को मिल जाता है, जिसमें फोर्टी फाइव थाउजेंड आपकी स्टिफेंड है। पेनल्टी की बात करें तो फिफ्टी लैक्स की आपको पेनल्टी पे करनी पड़ती है अगर थ्री इयर्स का बॉन्ड आप तोड़ते हैं तो। झारखंड की बात करते हैं तो थ्री इयर्स थ्री इयर्स का आपको देखने को मिल जाता है बॉन्ड, फोर्टी वन थाउजेंड आपकी स्टिफेंड है, पेनल्टी थर्टी लैक्स की आपको पेनल्टी पे करनी पड़ती है। हालांकि यहाँ पर एक कॉल सॉरी जो नेक्स्ट हमारा स्टेट आता है वो जम्मू कश्मीर आता है, जिसमें टू इयर्स की आपको एक एक्सपेक्टेड, जो कि अभी बताई जा रही है कि एक्सपेक्टेड हो सकता है कि two to one to two years का आपको बॉन्ड देखने को मिल सकता है। फिफ्टी फाइव थाउजेंड स्टिफेन है और फोर्टी लैक्स की अगर पेनल्टी आपको पे करने को मिलेगा। ये भी एक्सपेक्टेड है क्योंकि अभी कोई क्लियर इन्फॉर्मेशन नहीं आई है जम्मू कश्मीर की तरफ से। हिमाचल प्रदेश की बात करते हैं तो टू इयर्स का बॉन्ड आपको देखने को मिल जाता है, फोर्टी फोर्टी थाउजेंड स्टिफेंड है। पेनल्टी की बात करते हैं तो फोर्टी लैक्स की पेनल्टी आपको पे करनी पड़ती है। गुजरात की बात करते हैं तो वन ईयर का आपको बॉन्ड देखने को मिल जाता है, एट्टी फोर थाउजेंड आपको स्टिफेंड मिलता है, फोर्टी लैक्स की पेनल्टी आपको पे करनी पड़ती है। यहाँ पर एक और मेडिकल कॉलेज है E S I C medical college. अगर हम टू इयर्स का बॉन्ड यहाँ पर देखने को मिल जाता है, वन लैख ट्वेल्व थाउजेंड का आपको स्टिफेंड यहाँ पर मिलता है और टेन लैक्स की यहाँ पर पेनल्टी आपको पे करनी पड़ती है गुजरात में जो कॉलेज है। देन हमारा गोवा आता है। गोवा की बात करते हैं तो वन ईयर का आपको बॉन्ड देखने को मिल जाता है, सिक्सटी थाउजेंड आपको स्टिफेंड, फिफ्टी लैक्स का आपको पेनल्टी पे करनी पड़ती है। नेक्स्ट जो कॉलेज स्टेट आता है वो हमारा दिल्ली आता है। दिल्ली में कोई बॉन्ड और कोई पेनल्टी नहीं होती है। यहाँ पर जो स्टिफेंड होता है वो आपका वन लैख फिफ्टीन थाउजेंड का स्टिफेंड ऑन एन एवरेज मिलता है। नेक्स्ट एक ई एस आई हॉस्पिटल आपको और देखने को मिल जाता है जिसमें टू इयर्स का आपको बॉन्ड देखने को मिलता है। यहाँ पर आपको बॉन्ड मिलता है, पेनल्टी जो कि टेन लैक्स ही है। अगर हम कॉलेज की स्टिफेंड की बात करते हैं तो वन लैख टेन थाउजेंड का आपको स्टिफेंड मिलता है। छत्तीसगढ़ की बात करते हैं तो टू इयर्स का आपको बॉन्ड देखने को मिल जाता है, फिफ्टी थ्री थाउजेंड का आपको स्टिफेंड मिलता है, फिफ्टी लैक्स की आपको पेनल्टी पे करनी पड़ती है। चंडीगढ़ की बात करते हैं तो पेनल्टी और बॉन्ड कुछ नहीं है यहाँ पर। स्टिफेंड की बात करते हैं तो सिक्सटी थ्री थाउजेंड की आपको स्टिफेंड देखने को मिल जाती है। बिहार की अगर बात करते हैं तो थ्री इयर्स का आपको बॉन्ड देखने को मिल जाता है, सिक्सटी एट थाउजेंड आपको स्टिफेंड पे करना पड़ता है, सॉरी मिलता है, और ट्वेंटी फाइव की पेनल्टी आपको पे करनी पड़ती है अगर आप बॉन्ड तोड़ते हैं तो। देन हमारा नेक्स्ट जो आता है स्टेट वो आता है असम। अगर असम की हम बात करते हैं तो असम में टेन ईयर्स का बॉन्ड है, सबसे ज़्यादा बॉन्ड अगर देखने को मिला है तो वहाँ पर आपको असम में मिला है। स्टिफेंड की बात करते हैं तो फोर्टी एट थाउजेंड का स्टिफेंड मिलता है और ट्वेंटी लैक्स की पेनल्टी आपको पे करनी पड़ती है अगर आप स्टिफेंड तोड़ते हैं तो, सॉरी बॉन्ड तोड़ते हैं तो। लेकिन इसमें मैं एक चीज़ बता दूं आपको, जो टेन ईयर्स का स्टिफेंड बॉन्ड बताया गया है ये आपका within two to three years में आपको छोड़ दिया जाता है, रिलीव कर दिया जाता है। ये टेन ईयर्स सिर्फ बताया जाता है, बट ऐसा नहीं होता क्योंकि अभी तक जितने भी स्टूडेंट आसाम से पास आउट हुए हैं उनका जो बॉन्ड रहा है वो आपका टू टू थ्री ईयर्स में उनको भी निकाल दिया गया है, बॉन्ड से फ्री कर दिया गया है। बाकी यहाँ पर एक कॉलेज और है, लोक Lokpriya Gopinath Bordoloi institute of mental health, two years का यहाँ पर आपको बॉन्ड मिल जाता है, नाइन्टी थाउजेंड आपका स्टिफेंड है, फिफ्टी लैक्स की पेनल्टी आपको पे करनी पड़ती है। Then last but not least हमारा जो आखिरी स्टेट आता है वो हमारा आंध्र प्रदेश आता है, जिसमें वन ईयर का आपको बॉन्ड देखने को मिल जाता है, फोर्टी फोर थाउजेंड आपका स्टिफेंड मिलता है, पेनल्टी की बात करते हैं तो फोर्टी लैक्स की आपको पेनल्टी पे करनी पड़ती है। तो ये सारी चीज़ें आपको मैंने डिटेल में बता दी हैं स्टिफेंड, बॉन्ड और पेनल्टी के बारे में कि अगर कौन सा स्टेट है जिस पे आप फोकस कर रहे हैं उसका गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के लिए, तो उसका क्या आपका स्टिफेंड मिलेगा, क्या पेनल्टी रहने वाली है और कितने ईयर का आपको बॉन्ड देखने को मिलेगा अगर उस पर्टिकुलर कॉलेज से आप अपना M D M S pursue कर रहे हैं। तो होप करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही हो, तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।